आज हम लोग जितने भी Words को पढ़ेंगे उन सभी को एग्जाम्पल्स के साथ देखेंगे, उनका यूज़ हम सेंटेंसेस में कैसे करेंगे, उन सभी की हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो hey guys, welcome back to my channel. तो चलिए शुरू करते हैं। पहला वर्ड है डाउन। डाउन नीचे, नीचे आओ, नीचे आओ, कम डाउन, कम डाउन। दूसरा है अर्ली। अर्ली का हिंदी मतलब होता है जल्दी, जल्दी। अब बोलेंगे जल्दी उठो, जल्दी उठो, wake up early, wake up early. Ever, ever कभी, सदा या हमेशा। सेंटेंस में कभी नहीं, never ever, never ever. From, from का हिंदी मतलब होता है से या और से। इसका सेंटेंस में यूज देखेंगे, मैं दिल्ली से हूँ, मैं दिल्ली से हूँ, I am from Delhi, I am from Delhi, मैं दिल्ली से हूँ। फॉर, फॉर हिंदी में बोलेंगे के लिए। सेंटेंस में मैं आपके लिए यहाँ हूँ, मैं आपके लिए यहाँ हूँ, I am here for you, I am here for you. Here, here का हिंदी मतलब होता है यहाँ या फिर इधर, इन दोनों के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं। सेंटेंस में देखेंगे यहाँ मत आओ, यहाँ मत आओ, don't come here, don't come here. Both, both का मतलब होता है दोनों, मुझे दोनों पसंद नहीं है, मुझे दोनों पसंद नहीं है, I don't like both, I don't like both, मुझे दोनों पसंद नहीं है। अबव, अबव ऊपर या से अधिक, ऊपर या से अधिक, वह पचास से ऊपर है, वह पचास से ऊपर है, he is above fifty, he is above fifty. But, but का हिंदी मतलब होता है लेकिन, किंतु या परंतु। वह जा सकता है लेकिन, ये सेंटेंस अधूरा है, आप इसके आगे भी बना सकते हैं। He can go but, he can go but. Also, also भी या साथ ही, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, इसको बोलेंगे you also come, you also come, तुम भी आ जाओ। आफ्टर, आफ्टर बाद में या के पश्चात, कल के बाद आना, कल के बाद आना, इंग्लिश में बोलेंगे come after tomorrow, come after tomorrow. As, as का हिंदी मतलब होता है जैसा, जैसे या की तरह, जैसा आपको पसंद, जैसा आपको पसंद, as you like, as you like. And, and और या तथा, सीता और गीता, सीता और Geeta, Sita and Geeta, Sita and Geeta.
अराउंड, अराउंड चारों ओर या लगभग। पचास के लगभग, पचास के लगभग। Around fifty, around fifty. Away, away दूर, दूर। इसे दूर रखो, इसे दूर रखो। Keep it away, keep it away. Along, along साथ में या साथ साथ। अपने दोस्तों के साथ आओ, अपने दोस्तों के साथ आओ। Come along with your friends, come along with your friends. अपने दोस्तों के साथ आओ। अबाउट, अबाउट बारे में या के बारे में। अपने बारे में बताओ, अपने बारे में बताओ। Tell me about yourself, tell me about yourself. अपने बारे में बताओ। एट, एट पर, में या से। मैं एयरपोर्ट पर हूँ, मैं एयरपोर्ट पर हूँ। I am at the airport, I am at the airport. By, by द्वारा या से। काम राम के द्वारा किया जाता है, काम राम के द्वारा किया जाता है। इसको बोलेंगे the work is done by Ram, the work is done by Ram. If, if अगर या यदि, अगर या यदि। अगर तुम जा सकते हो, अगर तुम जा सकते हो। If you can go, if you can go. Inside, inside अंदर या के भीतर। अंदर आओ, अंदर आओ। इसको बोलेंगे कम इनसाइड, कम इनसाइड, अंदर आओ। बिफोर पहले या से पहले, दोनों के लिए यूज करेंगे। मैंने उसे पहले देखा, मैंने उसे पहले देखा। I have seen her before, I have seen her before. Into, into के अंदर या भीतर। वह किचन के अंदर आया, वह किचन के अंदर आया। He came into the kitchen, he came into the kitchen. अगर आपको ये वीडियो जरा भी हेल्पफुल लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को शेयर जरूर करें। लाइक जैसा या के समान। मुझे आम पसंद है, मुझे आम पसंद है। I like mangoes, I like mangoes. Near, near पास, पास, पास आओ, पास आओ। Come near, come near. Now, now अभी या अब। अभी करो, अभी करो। Do it now, do it now.
There, there वहाँ, वहाँ, वहाँ मत जाओ, वहाँ मत जाओ। Don't go there, don't go there, वहाँ मत जाओ। आउटसाइड, आउटसाइड बाहर, बाहर, बाहर जाओ, बाहर जाओ। गो आउटसाइड, गो आउटसाइड, बाहर जाओ। टू, टू का मतलब होता है बहुत, अति या अत्यधिक, तीनों के लिए यूज करेंगे। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, टू गुड, टू गुड, बहुत अच्छा। I hope आपको ये वीडियो बहुत हेल्प करेगी इन चीज़ों को समझने में, सेंटेंस को वर्ड से कैसे दोनों को यूज़ करेंगे। सभी वर्ड्स को याद करें, अगर जो वर्ड्स आपको नया लग रहा है उसको ज़रूर नोट करें और नेक्स्ट वीडियो में फिर हम प्रैक्टिस करेंगे ऐसे ही। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आप।